हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे। आज के वीडियो में हम बात करेंगे Vg3 tablet के बारे में। इसके लिए बहुत सारे लोगों की रिक्वेस्ट आ रही थी कि मैम इस पर एक वीडियो बनाइए, आप कैसा रिव्यू है इसके बारे में। Vg3 tablet क्या होती है, हम इसका कब यूज़ करते हैं और इसको यूज़ करने के बाद में क्या बेनिफिट मिलते हैं, इसी के बारे में आज हम डिटेल में जानेंगे। Vg3 tablet एक आयुर्वेदिक टैबलेट है और इसमें महिलाओं के जो प्राइवेट पार्ट में लूजनेस आ जाती है या ढीली योनि हो जाती है, उसमें टाइट करने में ये हेल्प करती है और इसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट है। ये आयुर्वेदिक चीज़ों से मिलके बनी हुई है तो इसका जो रिजल्ट है वो काफ़ी इफ़ेक्टिव है, इतनी जल्दी किसी से रिजल्ट नहीं मिलता है। अगर हम इसके रिजल्ट की बात करें तो 20 से 25 मिनट के बाद में इसके रिजल्ट आपको देखने को मिलते हैं। इतनी जल्दी तो कोई इंजेक्शन या कोई क्रीम वगैरह तो आपको रिजल्ट देगा नहीं, है ना। तो इसमें कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स को मिला करके बनाया गया है, तो इसमें होता है आपका धृत बीजा, जूही, माजूफल, गुलाब, सुहागा, इन चीज़ों को मिला करके इस टैबलेट को बनाया गया है, जो कि हमारी जो प्राइवेट पार्ट के मसल्स होती है उसको टाइट करने में हेल्प करता है। इसको आपको कितने दिन तक यूज़ करना है, क्योंकि लोगों के मन में सबसे बड़ा सवाल यही होता है कि हम कैसे यूज़ करें, कितने समय तक यूज़ करना है, इसके क्या बेनिफिट होते हैं, क्या साइड इफ़ेक्ट होते हैं। अगर हम इसके यूज़ करने की बात करें तो ये वेजाइनली टैबलेट है, इसको वेजाइना में इंसर्ट करना होता है। इसको जब भी आप लोग रिलेशन बनाने वाले हैं तो उससे 20 मिनट पहले आपको इसको इंसर्ट करना है। मान लो अगर किसी को लूज वेजाइना की प्रॉब्लम है, पहले से ही है, बहुत सारी महिलाएं कंप्लेंट करती है कि मैडम डिलीवरी के बाद में हस्बैंड सेटिस्फाइज नहीं होते हैं, तो ऐसी महिलाओं को ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि रोज़ इसको रखे तो रिलेशन बनाना ज़रूरी है, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आपको मसल्स को टाइट करना है तो उसके लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं और इसके बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। जिन भी पेशेंट ने यूज़ किया है, मेरे बहुत सारे पेशेंट यूज़ कर रहे हैं, जिनने भी यूज़ किया वो बताते हैं कि नहीं पहले से हमें काफ़ी रिलीफ है इस चीज़ में, जो पहले प्रॉब्लम थी अभी वो काफ़ी कम हो गई है। तो चाहे तो आप भी इसका यूज़ कर सकते हैं। इसको यूज़ करने का जो तरीका होता है, एक टैबलेट लेना है हमको नाइट में जब सोते टाइम पैरों को फोल्ड करना है और वेजाइना में एक टैबलेट इंसर्ट करना है। अगर आपको इंसर्ट करते टाइम थोड़े ड्राइनेस फील हो रही है तो थोड़ा सा 2-3 बूंद पानी से आप हाथ गीला कर ले, उसके बाद में आप इसको इंसर्ट करें। इंसर्ट आपको इतनी 2 इंच, 1.5 से 2 इंच इतनी ही इंसर्ट करना है, 5-6 इंच इतना पूरा डीप में इंसर्ट नहीं करना है, ठीक है।
इसको इंसर्ट करने के बाद में आपको आधे घंटे तक लेटा रहना है ताकि ये निकले नहीं, क्योंकि इंसर्ट करने के बाद में अगर आप खड़े हो जाएंगे तो बाहर भी आ सकती है, तो आपको ये ध्यान रखना है। इसको आपको कितने समय तक यूज़ करना है, तो आप इसको कंटिन्यू तीन महीने तक यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको रिजल्ट चाहिए तो पहले दिन से ही रिजल्ट मिलना शुरू हो जाता है, पर अगर आप चाहते कि नहीं मुझे इफेक्टिव रिजल्ट मिले तो आप तीन महीने तक इसका यूज़ करो। अब इसके बाद में हम बात करें तो आपको इसको यूज़ कैसे करना है, तो ये वेजाइनली यूज़ करना है आपको एक दिन छोड़ करके एक दिन। तो पहले महीने में तो आपको एक दिन छोड़ के एक दिन यूज़ करना है, फिर दूसरे महीने में आपको दो दिन छोड़ करके यूज़ करना है, यानी कि हर चौथे दिन आपको यूज़ करना है। उसके बाद तीसरे महीने में आपको इसको वीकली यानी कि हफ्ते में एक बार यूज़ करना है। अगर आपको इतने टाइम तीन महीने में यूज़ करने से अगर आपको अच्छे रिजल्ट मिल जाते हैं और आपको लगता है कि नहीं मुझे फिर से रिपीट करना है, तो फिर से आप डॉक्टर से सलाह लेकर के फिर से आप इसको स्टार्ट कर सकते हैं। ये डोज आपका आगे जाके डिपेंड करेगा कि आपको फिर से नई तरीके से पहले महीने दूसरे महीने जैसा ही यूज़ करना है कि अगर वेजाइना टाइट होने लगी है आपकी तो फिर आप वीकली ही यूज़ करें इसको और आप लंबे टाइम तक भी यूज़ कर सकते हैं। क्योंकि जैसे अगर आप सर्जरी करवाओगे तो सर्जरी हर एक पेशेंट के लिए अफोर्डेबल नहीं होती है, इसके बाद में काफ़ी महंगी होती है, महिला हॉस्पिटल जाना नहीं चाहती है, ये बात किसी से शेयर नहीं करना चाहती है, तो बहुत सारे कारण होते हैं। अब हम इसके फ़ायदे की बात करें कि बेनिफिट क्या होते हैं, तो सबसे बड़ा बेनिफिट यही होता है कि इसको यूज़ करने के बाद में जो रिजल्ट आपको चाहिए था वो रिजल्ट आपको मिल जाएगा। इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में अगर हम बात करें तो अभी तक तो किसी भी पेशेंट ने ऐसी कंप्लेंट नहीं की कि मुझे ये इसको लेने के बाद में ऐसा हुआ या वैसा हुआ, कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि वो आयुर्वेदिक टैबलेट है। इसके बाद में आपको कौन सी कंडीशन में इसको यूज़ नहीं करना है, पहले सबसे पहली कंडीशन होती है कि अगर आप अनमेरिड है और सेक्सुअली एक्टिव नहीं है तो आपको इस टैबलेट को यूज़ नहीं करना है, ओके, क्योंकि आपको ऐसी प्रॉब्लम है ही नहीं। दूसरी बात, कब यूज़ नहीं करना है, जब आपके पीरियड्स रहते हैं, यानी कि पीरियड्स के दौरान इसको यूज़ नहीं करना है। महीने में चार पाँच दिन तो हर महिला का पीरियड चलता है, तो पीरियड्स यानी कि ब्लीडिंग हो रही उस दौरान आपको इस टैबलेट को यूज़ नहीं करना है। अब इसके बाद में आपको क्या सावधानी रखना है कि जब आप ये टैबलेट यूज़ करें तो आपको अपने हाथों को अच्छे से धोना है, वॉश करना है, सुखाना है, उसके बाद में आपको इसको वेजाइनली इंसर्ट करना है। दूसरी बात, टैबलेट रखने के बाद में आधे घंटे तक आपको लेटना ही है, उठना नहीं है। उसके बाद तुरंत आपको वेजाइनल एरिया वॉश नहीं करना है। इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। तो आशा करती हूँ कि Vg3 tablet के बारे में मैं आपको संपूर्ण जानकारी दे पाई हूँ। धन्यवाद।